Okay so pre market analysis तेईस तारीख ट्यूसडे के लिए जो लेवल्स मेरे हिसाब से NIFTY फिफ्टी में इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, वो कुछ इस तरीके से और अगर आप बैंक निफ्टी पे नज़र मारो तो वो लेवल्स कुछ इस तरीके से बहुत अच्छी बात है। पिछले कुछ दिनों से एक पैरेलल चैनल पे नज़र मार के चल रहे हैं हम करेक्ट एक बार निफ्टी में भी और बैंक निफ्टी में दोनों में वन डे टाइम फ्रेम में चल के आपको मैं पहले वो चैनल दिखा देता हूँ। ये है बैंक निफ्टी, ये है NIFTY फिफ्टी, बहुत अच्छी बात है, वन डे टाइम फ्रेम में ओके अब आप देखो सोलह अप्रैल को मैंने आपको क्या समझाया था NIFTY फिफ्टी के अंदर, जब मार्केट इसके बॉटम पॉइंट तक आया भी नहीं था। देखते हैं एक बार।
ये वाला अड़ेगा, ये वाला जो है ऐसे, करेक्ट। अब ये सपोर्ट की तरह काम कर सकता है, सही है। तो मार्केट में टप्पा खाने के चांसेस बहुत तगड़े हो जाएंगे अगर ये वाला रेजिस्टेंस जो आप सपोर्ट की तरह काम करेगा एंड साथ में इस चैनल की लोअर पॉइंट साथ में क्रॉसओवर दे दे तो। और यहाँ पे अगर एक और कैंडल कंफर्म हो गई तो भैया मार्केट को टप्पा खाते हुए देखना, फिर आप खुद से मौज लेना और इसी वीडियो पे वापस आके कमेंट कर देना अरे भाई यही हुआ अगर ऐसा क्रॉसओवर।
ओके तो मैंने आपको क्या समझा कि अगर कैंडल का कंफर्मेशन मिल गया, ये वाला रेजिस्टेंस जो सपोर्ट की तरह काम करेगा वो मिल गया और चैनल की बॉटम लाइन मिल गई, तो यहाँ से मार्केट टप्पा खाते हुए आप देखोगे। और अगर ऐसा हुआ तो कमेंट आके खुद ही कर देना कि भाई बिल्कुल ऐसा ही हुआ। तो आप देखो यहाँ पे क्या हुआ, इसी लेवल के पास मार्केट आया एग्जैक्ट यहाँ पे, साथ में बॉटम लाइन मिली, साथ में कैंडल का कंफर्मेशन मिला और मार्केट आपको टप्पा खाता हुआ दिखा। कल का जो Pre-Market Analysis था मेरा, उसके अंदर भी मैंने आपको ये बात बताई थी, क्या वो भी सुन लो भाई, सारी चीज़ें आपके सामने यूट्यूब पे पड़ी, आप जाके देख सकते हो वीडियोस को, ये लो इसको भी सुन लो।
ठीक है, अगर मार्केट में पॉजिटिव सेंटीमेंट्स देखने को मिलते हैं ओपन होने के बाद, तो मेरा जो इंटरेस्ट रहेगा वो कॉल साइड में ज्यादा रहने वाला है। अगर मुझे कॉल साइड का कोई सेटअप अच्छा मिल गया प्रॉपर, तो सारे रूल फॉलो करो, मैं फुल क्वांटिटी से उसे लपेटना चाहूंगा। सेम गोज फॉर
सही है, same goes for bank Nifty. Call side के सेटअप ही आज के दिन में हमें मतलब 22 तारीख मंडे को देखने को मिले थे और बढ़िया टारगेट दे दे के मारे हैं मार्केट ने। सही है, तो आपको ये समझ में आ गया कि किस तरीके से चार्ट रीडिंग काम करती है। अब चार्ट रीडिंग के आगे आप कितने ही डाटा देख लो, कितने इंडिकेटर लगा लो, कुछ काम नहीं करेगा। इवेंचुअली वो सारी चीज़ें चार्ट पे ही रिफ्लेक्ट होती हैं, जिसको अगर आपको स्टडी करना आ गया तो आप अच्छे ट्रेड्स ढूंढ सकते हो, चाहे वो इंट्राडे हो, चाहे वो थोड़े से आपके स्विंग ट्रेडिंग हो, चाहे वो बी टी एस टी हो, वो आप पे डिपेंड करता है आप किस तरह के ट्रेडर हो। खत्म हो गई बात, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ कि नेक्स्ट डे पे हम क्या कर सकते हैं, ट्यूसडे में हम क्या कर सकते हैं। देखो भाई, ट्यूसडे के लिए फाइव मिनट टाइम फ्रेम पे एक बार चलते हैं। क्या फाइव मिनट टाइम फ्रेम पे कोई स्ट्रक्चर टाइप की चीज़ दिख रही है? तो पहले तो उसको हम मॉनिटर करना चाहेंगे। ओके, आप देखोगे कि बैंक निफ्टी कहीं ना कहीं एक चैनल बनाने की कोशिश तो यहाँ पे भी करता हुआ दिख रहा है, बॉटम पॉइंट तो दिख रहे हैं, अपर पॉइंट में अभी थोड़ा फीका पड़ रहा है मार्केट, ठीक है। तो अगर एक आधा पॉइंट कुछ मिल जाए, इसके अंदर घूमने लग जाए मार्केट, कुछ करने लग जाए, तो फिर ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी इंट्राडे की यहाँ से भी मिल सकती है। बैंक निफ्टी हो गया, निफ्टी पे भी देख लेते हैं एक बार, जस्ट अ मिनट। NIFTY फिफ्टी पे सेम चीज़ें अप्लाई करो आप। अगर आपको दो चार पॉइंट एक्स्ट्रा मिल जाए तो एक फाइव मिनट पे भी आप शॉर्ट टर्म चैनल बना के चल सकते हो और उसके अंदर से स्कैल्पिंग अपॉर्चुनिटीज आप निकाल के ला सकते हो। वापस चलो वन डे टाइम फ्रेम में, तो अब मार्केट देखो मिडल लाइन के आसपास आ गया है, तो फिर से क्रूशियल पॉइंट पे आ गया मार्केट। क्या ए सिनेरियो कि मार्केट इससे टकरा के नीचे आने लग जाए, हो सकता है रेजिस्टेंस खा सकता है। बी सिनेरियो कि इसको तोड़ के थोड़ा सस्टेन करके और ऊपर जाएगा तो फिर यहाँ तक का टारगेट अनलॉक हो सकता है, करेक्ट। बट अप साइड के चैनल में अप साइड का कोई हम अंदाजा नहीं लगा सकते, ठीक है, डाउन साइड का अंदाजा जरूर लगा सकते हैं। और ऐसे ही डाउन साइड के चैनल में हम और डाउन साइड का अंदाजा नहीं लगा सकते क्योंकि अगेंस्ट द चार्ट नेचर हो जाएगा, करेक्ट। उसमें भी हम ऊपर जाने का अंदाजा लगा सकते हैं कहीं ना कहीं। तो यहाँ पे वही चीज़ है, फिर से क्रूशियल पॉइंट पे मार्केट फंस गया। तो कल के ट्रेडिंग सेशन पे मैं खुद से थोड़ा सा एक कदम पीछे रह के चलूंगा मार्केट में, पहले देख लूंगा कि मार्केट एक्चुअली में चाह क्या रहा है मेरे से। देखो जिस दिन आप श्योर हो उस दिन आप भर के क्वांटिटी लो, बढ़िया ट्रेड लो, फुल कंफर्मेशन के साथ लो। जिस दिन आपको लगता है कि मार्केट ड्रामे कर सकता है उस दिन आपको पड़ी लकड़ी नहीं लेनी होती। आपको देखो ट्रेडिंग में अगर ये चीज़ समझ में आने लग गई किस दिन आपको ज़्यादा क्वांटिटी लेनी है, किस दिन आपको कम क्वांटिटी लेनी है और किस दिन आपको ट्रेड ही नहीं करना, अगर ये चीज़ों का आंसर आपको मिल जाए तो आप ऑटोमेटिकली एक ट्रेडर बन चुके हो। तो इसको फिगर आउट करेंगे Pre-Market Analysis की सीरीज को कंटिन्यू करके। बस आप वीडियोस देखते रहा करो, फाइव मिनट टाइम फ्रेम पे लेवल्स बनाते रहा करो और उसके बाद सेटअप ढूंढना आपका काम है, ठीक है। तो कल के लिए जो मेरा अपना पर्सनल ओपिनियन है वो ये है कि मैं कोई भी बड़ी पोजीशन कल के दिन में नहीं बनाने वाला। कोई भी सेटअप मिले, चाहे कॉल साइड का चाहे पुट साइड का, मैं दोनों में इक्वल इंटरेस्टेड हूँ। ना तो मैं कॉल की ज़्यादा फेवर हूँ ना मैं पुट के ज़्यादा फेवर में हूँ। लेकिन अगर फिर भी मेरे को एक चूज करना हो कॉल या पुट की साइड के सेटअप, तो मैं पुट साइड के सेटअप्स में थोड़ा सा हल्का सा ज़्यादा वो रहूँगा इंटरेस्टेड। अगर मार्केट फ्लैट खुलता है तो, अगर मार्केट गैप में खुल गया तो स्टोरी एंटायरली डिफरेंट हो जाएगी। उस केस में हमें मार्केट की ओपनिंग के हिसाब से डिसीजन लेने पड़ेंगे। लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर दो, अगली वीडियो में मिलते हैं। Okay bye.